जो कैग की रिपोर्ट है वो तो पॉलिटिकल भाषण नहीं है, वो तो सरकार की ही एक संस्था है कैग, जो कि अपनी रिपोर्ट पेश की है कि गवर्नमेंट के जो भी मतलब कार्य किए गए हैं रोड। अगर अगर प्रधानमंत्री की सही मंशा रहती है तो आप एक कानून निकालिए कि बिना इंडिया गवर्नमेंट के परमिशन का कोई भी व्यक्ति देश के बाहर पैसा।
चुनाव नज़दीक आते हैं और पार्टियाँ एक दूसरे पर आरोप और प्रत्यारोप लगाना शुरू कर देती हैं। चुनाव नज़दीक हैं, विपक्ष की पार्टियों ने भाजपा पार्टी के घोटालों को खोलना शुरू कर दिया। ये बताना शुरू कर दिया कि नौ सालों में देश के प्रधानमंत्री ने देश का क्या-क्या बेच डाला। देश के प्रधानमंत्री ने अगर परिवहन के लिए कुछ काम किया है तो कितने घोटाले कर दिए। देश के प्रधानमंत्री ने अगर सड़क बनाई है, अगर कुछ इमारत बनाई है तो कितने घोटाले हो गए। यानी कि एक के बाद एक बड़े-बड़े घोटाले विपक्ष की पार्टियाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए बताने का प्रयास कर रही हैं। अब इसमें कितनी सच्चाई है, कितना झूठ है, ये भी आप सभी को पता है, क्योंकि सीएजी की रिपोर्ट भी आ गई है। रिपोर्ट आने के बाद अरविंद केजरीवाल दिल्ली विधानसभा पहुंच गए, वहां पर भी खुलासा कर दिया, ये बता दिया कि मेहुल चौकसी या तमाम लोग जो भागे हैं वो भागे नहीं हैं, भगाए गए हैं। ये बता दिया कि अडानी की सेल कंपनियों में बीस हज़ार करोड़ रुपए किसके हैं। राहुल गांधी ने भी लाल किले से ऐलान कर दिया था कि हमारे देश को चलाने का काम अडानी और अंबानी कर रहे हैं, प्रधानमंत्री कुछ नहीं कर रहे हैं। यानी कि आप समझ सकते हैं कि राजनीति घूम फिर के, घूम फिर के, घूम फिर के अडानी, मेहुल चौकसी तमाम लोगों पर आ रही है और ये बता रही है कि प्रधानमंत्री जो कर रहे हैं वह गलत कर रहे हैं, ये देश के साथ पक्षपात है। अब ये सब कुछ 24 को लेकर है या फिर सच्चाई को लेकर है, इसको जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर लोग क्या सोचते हैं और सुप्रीम कोर्ट के वकील क्या सोचते हैं, क्योंकि ये कहा जाता है कि जो वकील होता है उसको इतना नॉलेज होता है कि वो चीज़ों को समझता है, परखता है, परखने की क्षमता अच्छी होती है। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सबिता, स्वागत है आपका नेक्स्ट नाइन न्यूज में। राजन कुमार हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानने का प्रयास करेंगे कि जो लगातार अखबार भरे पड़े हैं खबरों से, घोटालों से, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस लगातार की जा रही है विपक्ष की पार्टियों की तरफ से, उसमें कितनी सच्चाई है, घोटाले हुए हैं या घोटाले बिल्कुल भी नहीं हुए हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद।
कैसे देखते हैं आप सीओजी की रिपोर्ट आना, जो है अरविंद केजरीवाल का दिल्ली विधानसभा में फिर से पोल खोल देना, सुप्रिया श्रीनेत की प्रेस कॉन्फ्रेंस, पवन खेड़ा की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कन्हैया कुमार का भाषण, कैसे देखते हैं? लगातार राजनीति जो है अब कुर्सी के खेल में तब्दील होती नजर आ रही है।
देखिए, सबसे पहले तो अगर आप कन्हैया का भाषण या अरविंद केजरीवाल का भाषण को आप अगर देखेंगे तो उसको आप पॉलिटिकल भाषण कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो कैग की रिपोर्ट है वो तो पॉलिटिकल भाषण नहीं है, वो तो सरकार की ही एक संस्था है कैग, जो कि अपनी रिपोर्ट पेश की है कि गवर्नमेंट के जो भी मतलब कार्य किए गए हैं रोड बनाने में, जो 18 करोड़ रुपए प्रति किलोमीटर जो है रोड का प्राइस होना चाहिए, उसको बढ़ा करके सरकार जो है 250 करोड़ यानी सीधे लमसम तेरह गुना ज़्यादा जो है वो कर दिया गया। तो ये तो मतलब साफ नज़र आ रहा है कि ये घोटाला हुआ है इसमें, और ये कोई मतलब नेता ये चीज़ नहीं बोले हैं, ये तो उनका ही एक संस्था कैग जो है जो रिपोर्ट सरकार की देती है वही दिए है। तो इसमें तो एकदम निश्चिंत हंड्रेड परसेंट घोटाला हुआ है ये नरेंद्र मोदी के सरकार के द्वारा, bjp की सरकार के द्वारा।
लेकिन अभी अरविंद केजरीवाल इस प्रश्न को लगातार विधानसभा में उठाते हुए नजर आ रहे हैं कि मेहुल चौकसी की बात कर लो या कोई भी मोदी की बात कर लो, इनको भगाया नहीं गया है, आ, ये, ये भागे नहीं भगाया गया है, ये बात माफ़ कीजिएगा, ये बात उन्होंने कही है। और राहुल गांधी की इसी शब्द पर मोदी सरनेम को लेकर जो है मानहानि का केस आपने देखा था, क्या आपको लगता है कि राहुल अब जो है राहुल गांधी के बाद अरविंद केजरीवाल की भी सदस्यता खत्म हो जाएगी, क्योंकि लगातार अब घेर रहे हैं?
नहीं नहीं नहीं, अब ये अरविंद केजरीवाल का सदस्यता नहीं खत्म कर पाएंगे, अब मोदी जी घिर रहे हैं। मोदी जी जो है, bjp सरकार घिर रही है, अब वो एक्सपोज हो रही है। अब bjp गवर्नमेंट जो है धीरे धीरे एक्सपोज हो रही है जनता के सामने। <coughs> सॉरी, अब जो है ये किसी भी नेता पे <coughs> कार्रवाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो भी है इनका जो भी गलत कार्य है, भ्रष्टाचारी इनको बचाने का जो इनका bjp गवर्नमेंट का तरीका है, एक तरफ किसी को बोलेंगे सत्तर हज़ार, इनमें देख लीजिए आप शुरू से लेकर के bjp गवर्नमेंट में शुरू से लेकर के अभी एक भ्रष्टाचारी थे, आसाम के मुख्यमंत्री बना दिए गए, उन पे भी ये आरोप लगाते थे, उस पर तो कोई दूसरे दूसरा आरोप नहीं लगाता था। जब वो कांग्रेस में थे तो एकदम चीख चीख के नरेंद्र मोदी कहते थे अरे भ्रष्टाचारी है, भ्रष्टाचारी है। अब तो वो अपने गोद में उनको बैठा लिए, अब वो भी वैसे व्यक्ति को, भ्रष्टाचारी व्यक्ति को आसाम का मुख्यमंत्री बना दिए। इसको आप क्या कहेंगे, इसको जनता क्या कहेगी? आखिर क्या मैसेज देना चाहते हैं प्रधानमंत्री? जितने भी भ्रष्टाचारी हैं आखिर भाग कैसे जाते हैं गवर्नमेंट के चंगुल से? आप तो गरीब अगर जनता कुछ भी लोन लेती है तो गवर्नमेंट उसको पकड़ लेती है, बैंक वाला पकड़ लेता है, लेकिन जो बड़ा बड़ा नेता है, ये लोग, ये बड़ा बड़ा बिजनेसमैन है, ये लोग पैसा लेकर के भाग कैसे जाते हैं? इसलिए भाग जाते हैं क्योंकि ये लोग चुनाव में फंडिंग करते हैं, गवर्नमेंट को फंडिंग करते हैं। आप ही देख लीजिए, ये मोदी जी अपने भाषण में कहते हैं कि कांग्रेस भ्रष्टाचारियों की सरकार है, ठीक है। कांग्रेस का निर्माण कब हुआ था? अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम किए थे। और bjp का कब निर्माण हुआ है? उन्नीस सौ अस्सी के लमसम, ठीक है, उन्नीस सौ अस्सी में। इसका पार्टी फंड छः हज़ार करोड़ रुपया है और कांग्रेस का पार्टी फंड बारह सौ करोड़ रुपया है। तो कितना अंतर है? आखिर तुमको छः हज़ार रुपया, छः हज़ार करोड़ रुपया किसने दे दिया? उसका जांच होना चाहिए नहीं। मेरा तो मांग है कि इन जो भी मतलब पार्टी फंड होता है, जितने पॉलिटिकल पार्टी का है, सबको आरटीआई के दायरे में आना चाहिए, क्योंकि सारे लोग चोर हैं। मैं एक को नहीं बोल रहा हूँ, सारे लोग करते हैं इस तरह का। तो कोई कुछ कम करता है, कोई कुछ ज़्यादा करता है। तो bjp जो है एक्सेस कर रही है, तो एक्सेस करेगी तो एक तरह से गुबार जनता के अंदर जो रहता है वो तो फूटेगा ही सरकार पे। अब इनका जो है जनता का गुबार फूटने लगा है।
लेकिन आपने भी सुना होगा देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त को ये बात बोली है कि भ्रष्टाचार कम हुआ है, bjp के आने से भ्रष्टाचार कम हुआ, इसको आप नहीं मानते हैं?
भ्रष्टाचार कम नहीं हुआ है, बढ़ गया है इसमें bjp के गवर्नमेंट में। कैसे? हर संस्था में भ्रष्टाचार है। लॉ मिनिस्ट्री जो है पैनल एडवोकेट निकालती है, ठीक है, उसमें अपने कार्यकर्ताओं को भर देती है। क्या ये भ्रष्टाचार नहीं है? जांच नहीं होना चाहिए लॉ मिनिस्टर का? आप क्यों नहीं दूसरे वकीलों को मौका देते हैं?
ये तो भ्रष्टाचार ही है ना। आप प्रत्यक्ष ट्रांसपेरेंट रूप से आप पैनल एडवोकेट का बहाली कीजिए, आप अपने लोगों को घुसा दे रहे हैं। हर संस्था में ऐसा है, मतलब हर इंस्टीट्यूशन में ऐसा देखा जा रहा है। तो इसको क्या कहेंगे? करप्शन नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? करप्शन सिर्फ मनी से करप्शन नहीं होता है, हर जगह करप्शन इन्होंने फैला रखा है, संस्था में करप्शन फैला रखा है। यूनिवर्सिटी जाइए तो इसके लोग सीनेट में भरे पड़े हैं, आखिर कैसे चुन के आ जा रहे हैं इसके लोग? राज्य में देखिए तो ये गवर्नर से गलत तरीके से कार्य करवाते हैं, जिसमें मुख्यमंत्री को कार्य नहीं करने देते हैं। यही सब तो हो रहा है ना अभी। तो इसको भी तो क्या करप्शन ही कहा जाएगा ना, ये सरकार का बदमाशी कहा जाएगा, गवर्नमेंट का बदमाशी कहा जाएगा ये।
तो नौ सालों में का करप्शन आपको पता है, सत्तर सालों में कोई करप्शन नहीं हुआ है।
सत्तर साल में भी करप्शन हुआ, इसलिए तो जनता हटाई ना कांग्रेस को। लेकिन जो जितना bjp करप्शन किया है उतना कांग्रेस भी करप्शन नहीं किया था। ये ए राजा पे बार बार हंगामा करते थे bjp वाले कि ए राजा भ्रष्टाचारी है, भ्रष्टाचारी है, ठीक है, आरोप लगा था तो उसको तो कांग्रेस वाला निकाल दिया था अपनी पार्टी से। bjp के नेता पे जब आरोप लगता है, bjp तो आरोपियों को ही अपने पार्टी में मिला लेती है। अजित पवार डिप्टी सीएम बना दिया। कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री खुद चिल्ला चिल्ला करके बोल रहे थे महाराष्ट्र में सत्तर हजार करोड़ लूट लिया, सत्तर हजार करोड़ लूट लिया। तो भैया आपने अपने पार्टी में क्यों शामिल किया उनको? आखिर क्या हमदर्दी है आपको? ऐसे ही उनको जुम-, जुमलेबाज नहीं बोला जाता है। प्रचार किए कि पंद्रह लाख करोड़ जो है मतलब वो आ जाएगा सभी के खाते में। कहाँ आया पंद्रह लाख करोड़ रुपए? आप तो जनता से इमोशनल अटैचमेंट होकर के आप वोट लिए हैं उस तरह का। लोगों को सच्चे नेता को चुनना चाहिए, इस तरह के जुमलेबाज और झूठेदार नेता को नहीं चुनना चाहिए। ये बार बार परिवारवाद कहेंगे, परिवारवाद कहेंगे, और अपने ही पार्टी में मतलब जो है इतने परिवारवाद इनके भरे पड़े हैं कि गिनाने लगूं तो समय खत्म हो जाएगा।
अच्छा, पवन खेड़ा ने लगातार ये बात कही है कि चीन, आरएसएस और bjp का कनेक्शन, ये बात कही गई है, इस पे आपको भरोसा है?
नहीं, ऐसा तो नहीं है, ये चीज़ मैं नहीं मानता हूँ कि, लेकिन तब भी जो है रिलेशन जो होता है, चाइना जो है बड़ा कंट्री है, अब हर चीज़ तो इंडिया बनाएगी नहीं, तो इसको प्रत्यक्ष रूप से हर देश को जो है ग्लोबली जो है हर देश को दूसरे देश पे डिपेंड रहना पड़ता है, ऐसा नहीं, ये चीज़ मैं नहीं मानता हूँ इसको।
अच्छा, क्योंकि पवन खेड़ा लगातार ये बात कह रहे हैं कि अगर एक समय ऐसा था जब जवाहरलाल नेहरू और तमाम लोग जो थे वो चीन से डायरेक्टली लड़ने के लिए तैयार होते थे, चीन को आईना दिखाने का काम करते थे, लेकिन देश के प्रधानमंत्री चीन के मुद्दे पर भी शांत हैं। ये बात अरविंद केजरीवाल भी कह रहे हैं और तमाम विपक्ष की पार्टियों के नेता भी कह रहे हैं। इसमें सच्चाई नजर आती है?
देखिए, ये समय लड़ने का नहीं है, ये समय शांति का है, विकास का है। अगर पिछले समय में कुछ हुआ है उस तरह का तो ठीक है, लड़े हैं, लेकिन ये समय जो है अपने देश को विकास के गति पे बढ़ाने का है। इस वजह से लड़ाई तो मतलब होना नहीं चाहिए किसी भी देश में, ये सही नहीं है। जो भारत देश अभी है ठीक है।
और क्या घोटाले आपने देखे नौ सालों में? आपने लगातार बातें तो कही हैं, और कुछ नजर आता है जिस पर?
हाँ, बहुत सा, बहुत सारा व्यापम घोटाला है एमपी में, चावल घोटाला है छत्तीसगढ़ में, कितने बहुत सारे घोटाला हैं। तो ये सब तो बड़ा बड़ा घोटाला है, इसका तो जांच होना चाहिए, लेकिन जांच करते कहाँ हैं। अभी इनके नेता देखिए ये रेसलर वगैरह जो हैं, जो मैटर आया था तो हाँ बृजभूषण जी का तो उन पे ये कार्रवाई क्यों नहीं किए? जनता पे अगर कि एक भी केस रहती, छोटा भी केस रहता है तो पुलिस उठा के सीधे जेल में डाल देती है। लेकिन बड़े बड़े नेताओं पे केस रहता है तो ये नेता लोग क्या कहेंगे कि नहीं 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 नहीं, अभी तो जाँच चल रही है, मैं क्रिमिनल थोड़ी हूँ। मतलब जाँच चल रही तो आप क्रिमिनल नहीं होइएगा। ऐसे नेताओं पे तो कम से कम चुनाव आयोग को 20 साल तक पाबंदी लगा देना चाहिए। आप अभी देख लीजिए, भोपाल की सांसद जो है मतलब bjp की है ठाकुर जी, प्रज्ञा ठाकुर जी, वो क्या जमा, जमानत पे है? बरी तो नहीं हुई है। आप जमानत को क्या अपराधी आप नहीं मानिएगा? मतलब जिसको जमानत मिल गया वो अपराधी ही होता है ना, उसको बरी तो नहीं किया गया। आप जो क्रिमिनल है उसको आप निकाल के जमानत दिलवा करके आप लोकसभा संसद में भेज दें तो ये क्या चीज़ है? प्रधानमंत्री को नोटबंदी करने से पहले तो ये कार्य करना चाहिए, जो क्रिमिनल टाइप के नेता आ रहे हैं उसको रोकने के लिए कानून बनाना चाहिए।
नोटबंदी से तो काला धन वापस आया ना सर,
नोटबंदी से काला धन कहाँ से वापस आ गया? आरबीआई का रिपोर्ट है कि जितना नोट मतलब सर्कुलेशन में था उतना वापस आ गया, तो फिर ये भ्रष्टाचार कहाँ हुआ आप हमको बताइए। ये तो आरबीआई खुद न बोली है कि जितना नोट था उतना आ ही गया वापस, तो फिर गया कहाँ? जितने भी भ्रष्टाचारी हैं वो नोट के भ्रष्टाचारी नहीं करते हैं, वो जमीन खरीद लेते हैं, बड़ा बड़ा अपार्टमेंट बना लेते हैं, बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं, ये करते हैं ये लोग। इसलिए अगर अगर प्रधानमंत्री की सही मंशा रहती है तो आप एक कानून निकालिए कि बिना इंडिया गवर्नमेंट के परमिशन का कोई भी व्यक्ति देश के बाहर पैसा जमा ना कर पाए। अगर वो पैसा बाहर जमा करता है तो उसका पैसा सीज कर लिया जाएगा, इनवैलिड माना जाएगा। देखिए भ्रष्टाचार कैसे खत्म होता है। लेकिन ऐसा तो करेंगे नहीं, क्योंकि ये तो बढ़ावा देंगे भ्रष्टाचारी को।
सत्तर साल में पहले भी तो नहीं हुआ ऐसा।
सत्तर साल में नहीं हुआ तो अभी अब तो चेंज होना चाहिए। हम सत्तर साल का रोना क्यों रोएंगे? हम तो अभी वर्तमान में जी रहे हैं ना। अब प्रधानमंत्री भी तो यही चीज कह के वोट मांगे थे 2014 में, तो अब क्यों नहीं करते हैं वो कार्य?
तो कैसे निर्णय कैसे, मतलब कैसे आप इस चीज़ का संशोधन संशोधन निकालेंगे? क्योंकि लगातार देखा जाए तो अब एक की बाद एक बड़ी पोल खुलती चली जा रही है। तो इसको ऐसे भी कहा जा रहा है कि ये देश के प्रधानमंत्री की छवि को खराब करने का प्रयास किया जा रहा है, कोई भी घोटाला नहीं है, कोई भी भ्रष्टाचार नहीं है।
देखिए, प्रधानमंत्री के छवि को खराब नहीं करने का कोशिश किया जाए। प्रधानमंत्री वैसा कार्य ही कर रहे हैं कि जनता को बोलना पड़ रहा है, हम जैसे लोगों को बोलना पड़ रहा है। अगर अगर प्रधानमंत्री के पहले जो नेता लोग हैं, सपोर्टर लोग हैं, वो क्या बोलते थे? छप्पन इंच का सीना, छप्पन इंच का सीना। आप बताइए मुझे, एक विश्वविद्यालय पटना यूनिवर्सिटी आए थे ये कुछ समय पहले, मैं भी पटना यूनिवर्सिटी का ही स्टूडेंट हूँ, तो इनसे मांग किया गया था कि सर केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दे दीजिए, लेकिन इन्होंने केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा ही नहीं दिया पटना यूनिवर्सिटी को। तो ये क्या छप्पन इंच का प्रधानमंत्री हो, होने के बावजूद आप एक विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा नहीं दे पा रहे हैं, तो आपसे क्या उम्मीद किया जा सकता है कि ये पूरे भारत देश का विकास कर लीजिएगा?
सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास तो कह रहे हैं ना।
कैसे सबका साथ सबका विश्वास कर रहे हैं? बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिए और ये कह रहे हैं बिहार में हम इतना सीट, बीस सीट दे रहे हैं, किस सीट पे आपको वोट देगा बिहार का जनता? क्या आपके चेहरे पे वोट देगा क्या?
कार्य पे वोट दिया जाता है ना, आप तो वैसा कार्य ही नहीं कर रहे हैं कुछ भी।
यानी कि घोटाले लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं।
हाँ, बढ़ते चले जा रहे हैं। इसको रोकने की भी जिम्मेदारी प्रधानमंत्री की और जनता की भी है। जनता को भी एक्सपोज करना चाहिए। जहाँ कुछ जगह जनता भी सम्मिलित हो जाती है, हाँ हाँ जल्दीबाजी में पैसा दे देती है, सर कर दीजिए कर दीजिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। जन, जनता को भी सजग होना चाहिए।
देखिए, तो लगातार यहाँ पर घोटालों की बात की गई, चाहे वो कैग का घोटाला हो या फिर कोई भी घोटाला हो, उसमें रिपोर्ट लगातार आ रही, कैग की रिपोर्ट सामने आई, उसमें बताया गया कि कौन-कौन से घोटाले हुए हैं और राजन जी ने बताया भी है कि अगर ये घोटाले कम होंगे, भ्रष्टाचार कम होगा तो देश के लिए फ़ायदा होगा। अब देखना ये पड़ेगा कि देश के प्रधानमंत्री इन तमाम विपक्ष की पार्टियों के नेताओं को जवाब कैसे देते हैं, क्योंकि अरविंद केजरीवाल, पवन खेड़ा, सुप्रिया श्रीनेत, राहुल गांधी, तमाम लोग जो है एक के बाद एक बड़े घोटालों का खुलासा प्रेस कॉन्फ्रेंस के द्वारा करते हुए नजर आ रहे हैं। आज की इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देखते रहिए next nine news. Cameraman Sumit के साथ ऋतिक सविता।